कटेहार की मासुम सुमन के अर्मानों को अब पंक लगे हैं क्योंकि सुमन को अब उसके माबाप मिल गए हैं दरसल न्यूजिलेंड से इस संतान जोड़े ने कटेहार पहुँच कर पांच साल की सुमन को गोद लिया है अब सुमन अपने नए विदेशी मातर पिता के साथ बेटी बन जिन्दगी बचर करेंगी कटेहार पहुचे न्यूजिलेंड के डैनियल जेम्स हैंसन ने बताया कि वो पिता के तौर पर सुमन को एक बेहतर जिन्दगी देंगे डैनियल की पतनी सरबोनो क्रिस्टी ने बताया कि ये उनके लिए एक भावनात्मक पल है जिसको वो बयान नहीं कर सकती वो सुमन को लाडली जैसा प्यार देकर उसको बेहतर जिन्दगी देंगे स्थानिया चैल्ड केर संस्थान की मेनेजर प्रियंका कुमारी बताती हैं कि तमाम सरकारी प्रिक्रिया के जरिये ये दमपत्ती बीते कई महिनों से संस्था के संपर्क में थी और अब तमाम काग्जे प्रिक्रिया पूरी होने के बाद उसे सौपा जा रहा है इनका रेजिस्ट्रेशन जो है इंटरनेल एजन्सी से ही होता है और उसके बाद जैसे जिस भी कंट्री से इनको लेना होता है वो चूज करते हैं और हमारे यहां के इंडिया के जहाँ जहां पर है कन्वेंशन वाईज Gis country से हुआ है। ऊसी country से इंडिया का adoption होता है। उसमें एकनी जिए लेंड भी है। और की इसकी बची क्या चाहन है। सुमन कुमारी नाम है, तरॺ रिंडिया का adoption हो रहा है। बता दें कि न्यूजिलेंड के डैनियल, जेम्स, हेंसन और सार्बोनो, क्रिस्टी ने विदेशी दत्तक संस्था आफा के जरिय सुमन को गोद लेने के इच्छा जताई थी संस्था की तरफ से प्रक्रिया पूरी कर दी गई है, अब सुमन न्यूजिलेंड जाकर अपने नई माता पिता के साथ एक नई जिन्दगी की शुरुआत करेंगी कटिहार से राजीव कुमार की रिपोर्ट